दोस्तों आप देख सकते हैं Pradhan Mantri Awas Yojana 2022-23 का पेमेंट पेंडिंग लिस्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं panchayat name, village name, registration number, beneficiary नाम, बैंक नेम, ब्रांच कोड। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं अमाउंट पचहत्तर हज़ार, इंस्टॉलमेंट टू और दोस्तों डेट ऑफ क्रेडिट। तो दोस्तों यहाँ पर डेट ऑफ क्रेडिट में कुछ नहीं है, तो दोस्तों यहाँ पर पेंडिंग है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकेंड इंस्टॉलमेंट पचहत्तर हज़ार पेंडिंग है। तो दोस्तों आज हम आप लोगों को बताएंगे कि Pradhan Mantri Awas Yojana 2022-23 का पेमेंट पेंडिंग लिस्ट को आप कैसे निकालें। तो दोस्तों इसके लिए आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों Pradhan Mantri Awas Yojana 2022-23 का पेंडिंग पेमेंट लिस्ट को निकालने के लिए आपको इस पेज पर आना होगा। तो दोस्तों इस पेज का लिंक मेरा वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, वहां से आप इस पेज पर आ जाएं। और इसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सेक्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर A section, B section, C section. तो दोस्तों इस तरह से आपको एफ सेक्शन पर आना होगा। तो दोस्तों एफ सेक्शन पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं चौथा नंबर पर एक ऑप्शन है F T O transaction summary. तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक कीजिएगा आपके पास इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 2022-23 यहाँ पर सिलेक्ट है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण यहाँ पर सिलेक्ट है। और दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं ऑल स्टेट। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ से आप अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लें। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे मिल जाएगा एक ऑप्शन सिलेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ पर आप अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लें। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे मिलेगा सिलेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ से आप अपना ब्लॉक को सिलेक्ट कर लें। दोस्तों ब्लॉक को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको नीचे मिल जाएगा एक सिलेक्ट का ऑप्शन। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ से आप पेंडिंग लिस्ट को सिलेक्ट कर ले। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं no of pending with PMFS। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक कर लें। जैसे दोस्तों आप पेंडिंग लिस्ट को सिलेक्ट कीजिएगा नीचे आपका आ जाएगा एक कैप्चा। तो दोस्तों इस कैप्चा को आपको माइनस प्लस जो भी रहेगा इसको आप सॉल्व कर ले और नीचे इस बॉक्स पर आप फिलअप कर दें और नीचे आप सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे दोस्तों सबमिट पर क्लिक कीजिएगा नीचे यहाँ पर आ जाएगा लिस्ट। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एफटीओ फाइल नंबर आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जिस फाइल पर है यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा लिस्ट आ गया है। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर पचहत्तर हज़ार और दोस्तों सेकंड इंस्टॉलमेंट और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पेंडिंग यहाँ पर बता रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर डेट इशू नहीं हुआ है, मतलब दोस्तों पेंडिंग यहाँ पर है।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं panchayat name, village name, registration number, beneficiary नाम और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक नेम, यहाँ पर ब्रांच कोड और दोस्तों यहाँ पर अमाउंट और दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉलमेंट टू और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डेट ऑफ क्रेडिट यहाँ पर कुछ नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका पेंडिंग है। तो दोस्तों ये पेंडिंग पेमेंट लिस्ट है। दोस्तों अगर इसको आपको डाउनलोड करना है तो दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं डाउनलोड पीडीएफ। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से पेमेंट पेंडिंग लिस्ट को आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।